संकीर्ण का विलोम, संकीर्ण मतलब बहुत ही नैरो, पतला। परोपकारी का हो जाएगा साथियों विनाश का। जय हिंद, वंदे मातरम। आइए साथियों हिंदी के एक महत्वपूर्ण टॉपिक विलोम शब्द पर आज चर्चा करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि विलोम शब्द होते क्या हैं और किस तरह के प्रश्न आपके परीक्षा में विलोम शब्द से आते हैं। तो अगर आप साथियों UPSSSC PET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं अथवा किसी भी वन डे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह साथियों खास वीडियो होने वाला है, क्योंकि अगर आपके परीक्षा में हिंदी आता है तो विलोम शब्द से ज़रूर प्रश्न बनते हैं। तो साथियों वीडियो ध्यान से देखिएगा, एक बार ध्यान से वीडियो देखने के बाद शायद ही आपके प्रश्न विलोम शब्द से गलत होंगे। तो चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और Playlist मैंने अलग-अलग सब्जेक्ट का बना दिया है, वहां से आप जाकर सभी थ्योरी की क्लास देख सकते हैं। इसके अलावा प्रैक्टिस सेट की भी वीडियो डाली गई है। तो चलिए देखते हैं साथियों विलोम शब्द किसे कहते हैं। ध्यान से देखिएगा, एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। अर्थात जो शब्द किसी दूसरे शब्द का उल्टा अर्थ बताते हैं उन्हें विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द या विरुद्धार्थी शब्द कहते हैं। जैसे समझिएगा, जैसे कोई शब्द हार है यानी कि पराजय, हार का साथियों हो जाएगा जीत, विलोम, ठीक है। आय का क्या होगा साथियों, व्यय। आय मतलब जो आप धन कमा रहे हैं, आपके जो आय के यानी कि पैसा आने का जो स्रोत है वो टोटल वो आय हो जाएगा आपका, और जितना आपका खर्च है वो व्यय हो जाएगा, ठीक है। तो सीधा उल्टा मतलब होता है। आज़ादी का जैसे कोई फ्री है, फ्रीडम, ठीक है, फ्रीडम स्वतंत्रता यानी कि वो फ्री है, एकदम आज़ाद है, तो वो साथियों आपका हो जाएगा क्या, उसका गुलामी हो जाएगा, यानी कि किसी के अधीन कार्य कर रहा है। और जैसे नवीन मतलब नया और प्राचीन मतलब पुराना, यानी कि एकदम उल्टा साथियों, ठीक है। चलिए आगे कुछ महत्वपूर्ण विलोम शब्दों को देखते हैं, इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करते हैं कि किस तरह के प्रश्न आपके परीक्षा में बनते हैं। तो शुरुआत करते हैं साथियों। पहला शब्द देखिए आपका शत्रु। तो शत्रु का साथियों विलोम होता है मित्र, ठीक है। शत्रु जो आपका दुश्मन होता है, ठीक है, और मित्र जो होता है आपके सखा, ठीक है, आपका साथी। और रात का साथी हो जाएगा दिन। ध्यान से देखिएगा, कुछ ऐसे विलोम शब्द हैं जो आप नहीं जानते होंगे, 100% साथियों गारंटी है, ठीक है। कुछ सरल भी हैं जो सब लोग जानते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी प्रश्न बनते हैं जो शायद आप नहीं जानते होंगे। ध्यान से देखिएगा, एक बार छोटी सी क्लास है तो वीडियो छोड़कर नहीं जाइएगा, ठीक है, कि ये बकवास क्लास है, ये तो मैं जानता हूँ, ऐसा कुछ नहीं। आप जितना ज़्यादा साथियों प्रैक्टिस करेंगे उतनी आपकी जानकारी बढ़ती चली जाएगी। चलिए अगला देखते हैं अमृत। अमृत का साथियों विष हो जाएगा, ठीक है। और प्रकाश का साथी हो जाएगा अंधकार, तम का हो जाएगा तम मतलब अंधकार, ठीक है, लेकिन अंधकार नहीं लगाएंगे। देखिए तत्सम तद्भव को भी ध्यान में ध्यान में रखकर यहाँ पर ऑप्शन मारा जाता है, ठीक है। जैसे तम मतलब तो अंधकार होता है, लेकिन उसका जो साथियों विलोम होगा वो उजाला होगा, ठीक है। तो आपका साथियों ना कि आप प्रकाश लगा देंगे कि तम मतलब अंधकार होता है तो प्रकाश, तो गलत हो जाएगा, ठीक है। प्रकाश का विलोम साथियों अंधकार होता है और तम का विलोम उजाला हो जाएगा। इच्छा का साथियों अनिच्छा हो जाएगा और अल्पायु का दीर्घायु हो जाएगा। अल्पायु मतलब थोड़ी आयु, दीर्घायु मतलब लंबी आयु। अनुराग का साथियों विराग हो जाएगा। अनुराग मतलब प्रेम और विराग मतलब प्रेम ना करना। उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, उत्कर्ष का अपकर्ष। आदि का अंत हो जाएगा, आगामी का गत हो जाएगा। उत्थान का हो जाएगा साथियों आपका पतन, ठीक है, उत्थान का पतन हो जाएगा। आग्रह का साथियों दुराग्रह, ठीक है, आग्रह मतलब किसी से निवेदन करना, दुराग्रह मतलब मना कर देना, ठीक है। अगला है देखिए, एकता का साथियों अनेकता हो जाएगा, ठीक है, हमारी एकता में अनेकता है जैसे हमारे देश में है। अनुज, अनुज का हो जाएगा साथियों अग्रज। आकर्षण का हो जाएगा विकर्षण, ठीक है, आकर्षण का क्या हो जाएगा विकर्षण। अनुज का हो जाएगा अग्रज। उद्यमी, उद्यमी का हो जाएगा साथियों क्या आलसी। उद्यमी मतलब जो फुर्तीला हो, तेजी से काम करता हो, उसका हो जाएगा आलसी। अधिक का मतलब न्यून, अधिक मतलब ज़्यादा, अधिक कोण आप गणित में पढ़े होंगे, अधिक कोण न्यून कोण मतलब कम और अधिक, न्यून मतलब होता है कम और अधिक का मतलब जानते ही हैं ज़्यादा। आदान का साथी हो जाएगा प्रदान, आदान प्रदान, ठीक है। उर्वर का हो जाएगा साथियों ऊसर, उर्वर मतलब जहाँ उपजाऊ भूमि हो उसको उर्वर कहेंगे, और ऊसर साथियों जहाँ पर उपजाऊ भूमि जो ना हो। एक का हो जाएगा अनेक, आलस्य का हो जाएगा स्फूर्ति, ठीक है। ध्यान से देखिएगा साथियों, छोड़कर नहीं जाइएगा अभी नीचे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी हम बताते हैं कि किस तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में बनते हैं। अर्थ का हो जाएगा अनर्थ, ठीक है, अर्थ का अनर्थ। और नगद का हो जाएगा उधार, कोई चीज़ आप तुरंत पैसा देकर ले रहे हो तो वो नगद हो गया, और आपने कह दिया कि दुकानदार से कि आप बाद में पैसा देंगे तो उधार हो गया, ठीक है, एकदम डायरेक्टली उल्टा। उपस्थित का अनुपस्थित, ठीक है, सफल का असफल, सक्रिय का निष्क्रिय हो जाएगा। सक्रिय मतलब एकदम लगा हुआ है किसी काम में, निष्क्रिय मतलब निठल्ला बैठा हुआ है, ना का कोई काम नहीं कर रहा है, ठीक है। शीत का हो जाएगा उष्ण, शीत मतलब ठंड है तो शीत का हो जाएगा उष्ण, ठीक है। शयन का हो जाएगा जागरण, शयन मतलब सोना, जागरण मतलब जागना। विधवा का क्या हो जाएगा साथियों सधवा, ठीक है। और विधि का हो जाएगा निषेध है, विधि का निषेध हो जाएगा उल्टा, ठीक है। क्षणिक का क्या हो जाएगा साथियों, क्षणिक मतलब कुछ क्षण के लिए, कुछ समय के लिए, शाश्वत मतलब हमेशा के लिए, हर्ष मतलब खुशी और शोक मतलब दुख, ठीक है। तो हर्ष का दुख शोक हो जाएगा और सुख का दुख होगा, ठीक है। ऐसा ना है कि हर्ष है तो वहाँ आप, ठीक है, हर्ष का दुख मार के चले जाएगा, नहीं, सुख का दुख होगा, हर्ष का शोक होगा। शुष्क का हो जाएगा आर्द्र, शुष्क मतलब नमी जिसमें ना हो और आर्द्र मतलब नमी वाला। और वरदान का अभिशाप हो जाएगा, रक्षक का भक्षक हो जाएगा, रक्षा करने वाला, और उसका उल्टा भक्षक हो जाएगा।
रुग्ण मतलब रोगी होता है और स्वस्थ मतलब स्वस्थ व्यक्ति। मूक मतलब ना बोलने वाला, वाचाल मतलब होता है अधिक बोलने वाला, तो मूक का क्या हो जाएगा वाचाल। सगुण का हो जाएगा निर्गुण और यश का हो जाएगा अपयश। ठोस का हो जाएगा साथियों तरल, ठीक है, ठोस का क्या हो जाएगा तरल। बंधन का हो जाएगा मुक्ति, मतलब किसी चीज़ को घेरे में कर दीजिए, बांध दीजिए, और मुक्ति मतलब फ्री, ठीक है। आगे कुछ और महत्वपूर्ण है, इसके बाद महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। नूतन का हो जाएगा पुरातन, ठीक है, नूतन मतलब नया, पुरातन मतलब पुराना। निरक्षर का साक्षर हो जाएगा, निरक्षर मतलब बिना पढ़ा लिखा, साक्षर मतलब पढ़ा लिखा हो जाएगा। सुलभ का हो जाएगा दुर्लभ, ठीक है, दुर्लभ मतलब जो आसानी से ना मिले और सुलभ मतलब जो आसानी से मिल जाए, ठीक है। क्रय मतलब, क्रय मतलब खरीदना और विक्रय मतलब बेचना। कृतज्ञ का हो जाएगा कृतघ्न, कृतज्ञ का मतलब साथी होता है जो एहसान मानता हो और कृतघ्न मतलब जो एहसान ना मानता हो, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझिएगा। मोक्ष का हो जाएगा साथियों बंधन, ठीक है, मोक्ष का हो जाएगा बंधन। सौभाग्य का हो जाएगा दुर्भाग्य। सरस का हो जाएगा साथियों क्या, नीरस, सरस का हो जाएगा नीरस। मित व्यय के अपव्यय हो जाएगा, मित व्यय मतलब कम खर्च करने वाला, अपव्यय मतलब ज़्यादा खर्च करने वाला, ठीक है। निंदा का स्तुति, किसी की निंदा करना, बुराई करना, स्तुति मतलब उसकी बड़ाई करना। घात का प्रतिघात हो जाएगा, ठीक है। सं-, संपेक्ष का मतलब विस्तार, संक्षेप, संक्षेप क्या साथियों, संक्षेप का हो जाएगा विस्तार, ठीक है। मौखिक मतलब मुंह से बोलकर और लिखित मतलब लिखकर, ठीक है। तो मौखिक का हो जाएगा विलोम लिखित। सुगंध का दुर्गंध, सुगंध मतलब महक, दुर्गंध मतलब बुरी गंध। सजीव मतलब जो इसमें जान हो और निर्जीव मतलब जिसमें जान ना हो, ठीक है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा। आगे देखते हैं आपका घृणा और प्रेम, घृणा का हो जाएगा प्रेम, ठीक है। प्रत्यक्ष का हो जाएगा साथियों आपका अप्रत्यक्ष, परोक्ष का हो जाएगा अपरोक्ष, ठीक है। परोक्ष मतलब सामने, अपरोक्ष मतलब पीछे, पीठ पीछे जैसे कहते हैं। गुप्त का हो जाएगा प्रकट, गुप्त मतलब अंदर ही अंदर और प्रकट मतलब सामने दिखाकर। प्रसन्नता का खेद हो जाएगा, ठीक है, खेद मतलब दुख, प्रसन्नता मतलब खुश, खुशी होना। और दाता, दाता का हो जाएगा याचक, दाता मतलब देने वाला, याचक मतलब मांगने वाला, ठीक है। तो इस तरह से अर्थ समझकर आप जो है विलोम शब्दों को याद कर सकते हैं। आहार का हो जाएगा निराहार, स्वाधीन का मतलब अपने अधीन, अपने अधीन रहना, पराधीन मतलब पर मतलब होता है दूसरे, अधीन मतलब नीचे रह, रहना, ठीक है। तो स्वाधीन का पराधीन हो जाएगा। आगे है आय का व्यय हो जाएगा, आदर्श का हो जाएगा यथार्थ, ठीक है। उत्तम का हो जाएगा अधम, उत्तम मतलब सबसे बेस्ट और अधम मतलब सबसे बेकार, नीच। अतिवृष्टि के अनावृष्टि, अतिवृष्टि मतलब अधिक वर्षा, अनावृष्टि मतलब कम वर्षा। उपस्थित के अनुपस्थित, तेज का मंद या निस्तेज, ठीक है। आगे और देखिए कुछ है, धनी का हो जाएगा निर्धन, न्याय का हो जाएगा अन्याय, डर का हो जाएगा निडर, पंडित का हो जाएगा मूर्ख, पंडित मतलब विद्वान और मूर्ख मतलब जिसको ज्ञान ना हो। पावन का हो जाएगा अपावन, बलवान का हो जाएगा साथियों बलहीन, ठीक है। बुद्धिमान का हो जाएगा बुद्धिहीन। बुद्धिमान बुद्धिमान मतलब जिसमें बुद्धि हो, जो बुद्धिमान हो, और बुद्धिहीन मतलब जिसमें बुद्धि की कमी हो। भूत का हो जाएगा भविष्य, ठीक है। भूत मतलब प्राचीन काल की चीज़ें, भविष्य मतलब आने वाली चीज़ें, तो उल्टा हो जाएगा। महात्मा का हो जाएगा साथियों दुरात्मा। महात्मा मतलब महान आत्मा, दुरात्मा मतलब बुरी आत्मा। खट्टा का मीठा हो जाएगा, लाभ का हानि हो जाएगा साथियों, अनुलोम का विलोम हो जाएगा, अनुलोम का विलोम। विजय का हो जाएगा साथियों पराजय। दानी का हो जाएगा साथियों कंजूस या कृपण, कृपाण, ठीक है, कंजूस, कृपण मतलब होता है कंजूस। आगे देखिए नवीन, नवीन का साथियों हो जाएगा प्राचीन, नवीन मतलब नया, प्राचीन मतलब पुराना। देव का हो जाएगा दानव साथियों, जल का हो जाएगा अग्नि, जल शीतल होता है, अग्नि साथियों जलने वाला होता है, ठीक है। आकाश का हो जाएगा पाताल, नैतिक का हो जाएगा अनैतिक, ठीक है। निर, निर्माण का हो जाएगा विनाश, किसी चीज़ का निर्माण हो रहा है और उसका उल्टा विनाश हो जाए, ठीक है। अगला है कच्चा का हो जाएगा पक्का, और आगे है आपका भगवान, भगवान का हो जाएगा हैवान, हैवान या राक्षस। बहुत का हो जाएगा साथियों थोड़ा, और ज़्यादा का हो जाएगा कम, ठीक है, ज़्यादा का कम। परोपकारी का हो जाएगा साथियों विनाशकारी, और लौकिक का हो जाएगा अलौकिक। लघु का हो जाएगा गुरु, लघु मतलब छोटा, गुरु मतलब बड़ा। आगे है मानव का हो जाएगा साथियों दानव, ठीक है, दानव, मानव का दानव। चलिए साथियों कुछ विलोम शब्द के कुछ महत्वपूर्ण एमसीक्यूज को देखते हैं, यानी कि कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को, किस तरह के प्रश्न आपके परीक्षा में बनते हैं, कैसे बनते हैं, इससे आपको अंदाजा लग जाएगा। देखिए पहला प्रश्न है आपका, शीतल शब्द का सही विलोम है, ठीक है। तो शीतल का पहले आप अर्थ निकालेंगे। शीतल मतलब होता है ठंडा, ठीक है। आप कहते हैं बहुत ही शीतल जल है, यानी कि ठंडा जल है, ठीक है। यानी कि जब हवा बहती है तो आप देखते हैं कुछ लोग कहते हैं कि बहुत ही शीतल हवा बह रही है, यानी कि बहुत ही अच्छी सुहानी और ठंडी हवा बह रही है, तो उसका विलोम यानी कि गर्म से होगा। तो देखिए पावक का मतलब होता है अग्नि, अग्नि तो होगा नहीं, शीतल यहाँ है, तो उससे मिलता जुलता आप दाहक है। दाहक मतलब गर्म चीज़ें, जैसे बहुत ही दाहक जल है, बहुत ही दाहक वायु है, यानी कि दाहक मतलब जलाने वाली, शीतल मतलब ठंडा करने वाली और दाहक मतलब जलाने वाली, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। तो इस तरह से आपको अर्थ निकाल कर भी आप उत्तर लगा सकते हैं। अगला है स्वाधीनता शब्द का सही विलोम होगा। स्व मतलब होता है अपना, यानी कि अपना, तो अपने अधीन, स्वाधीनता मतलब अपने अधीन रहना, तो उसी तरह से इसका विलोम हो जाएगा पराधीन, यानी पर मतलब होता है दूसरे के अधीन, मतलब दूसरे के अधीन हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला है, इसी तरह से देखिए आपके प्रश्न बनते हैं परीक्षा में। अगला है अनुरक्ति का विलोम होगा। अनुरक्ति का विलोम साथी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी विरक्ति। अनुरक्ति मतलब किसी की प्रेम में फंस जाना, किसी के प्रेम में लगना, जैसे भगवान में अनुरक्ति जाग जाना, और विरक्ति मतलब उससे दूर जाना, ठीक है। ये समझने के लिए मैं बता रहा हूँ, अनुरक्ति मतलब किसी के प्रेम में बसना, मतलब जैसे ईश्वर से प्रेम हो जाए, ठीक है, तो आप उसको अनुरक्ति कहेंगे। और विरक्ति मतलब दूर जाए, भगवान से दूर चले जाएं, ठीक है, भगवान में विश्वास ना हो, तो इस तरह से विरक्ति, अनुरक्ति का हो जाएगा विरक्ति। अगला है सूक्ष्म का शब्द का विलोम हो जाएगा सूक्ष्म। सूक्ष्म मतलब छोटा, तो ये तो समानार्थी हो जाएगा, ठीक है, और सूक्ष्म का हो जाएगा स्थूल, ठीक है, तो आपका सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा स्थूल। सूक्ष्म मतलब छोटा, स्थूल मतलब जिसकी आप जिसको माप ना सके, बड़ा से बड़े से बड़ा, ठीक है, तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है साथियों सा अक्षर, ये साक्षर लिखा है मतलब सा अक्षर, तो यानी कि आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर दोनों मिलेंगे तो आपका हो जाएगा संधि, और ये छोटा और छोटा मिलकर बड़ा हो जाएंगे तो साक्षर हो जाएगा, ठीक है। संधि का मैंने एक ट्रिक साथियों बताया है, बहुत ही बेहतरीन, आप देखते ही पहचान जाएंगे संधि। उसको उसको Playlist में शामिल कर दिया गया है हिंदी, ठीक है, हिंदी Playlist में बनाया गया है हिंदी की, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो सा अक्षर मतलब जिसका अक्षर, जिसको अक्षर साथ लिया हो, यानी कि पढ़ा लिखा हो, सीधा इसका मतलब आप निकालेंगे तो यहाँ पर इसका आ, हो जाएगा विलोम निरक्षर, मतलब जिसके पास अक्षर ना हो, अर्थात पढ़ा लिखा ना हो, ठीक है। उद्धत शब्द का विलोम, उद्धत मतलब हमेशा तत्पर रहना, तो उद्धत का साथियों क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन सही होगा सी, विनीत। विनीत मतलब हमेशा उद्धत ना रहना, तैयार ना रहना, ठीक है, तो उद्धत का हो जाएगा विनीत, ठीक है, याद कर लीजिए, ये इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में बार बार आते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित विकल्पों में से कृश का विलोम बताइए। कृश, कृश का विलोम क्या हो जाएगा साथियों, तो ऑप्शन बी, कृश का हो जाएगा साथियों हष्ट पुष्ट, ठीक है। देखिए कृश मतलब होता है साथियों दुबला पतला, क्या दुबला पतला। जब तक आप अर्थ नहीं जानेंगे किसी किसी अर्थ शब्द का तो आप नहीं लगा पाएंगे। तो कृश मतलब होता है दुबला पतला, और हष्ट पुष्ट हो जाएगा यानी कि ठीक ठाक शरीर वाला, तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका संकीर्ण का विलोम। संकीर्ण मतलब बहुत ही नैरो पतला, तो संकीर्ण का हो जाएगा साथियों आपका विस्तीर्ण, ठीक है, यानी कि चौड़ा जिसमें काफ़ी गैप हो, ठीक है, तो आपका ऑप्शन बी सी सही हो जाएगा, विस्तीर्ण। अगला है सापेक्ष, अगला है आपका अगला है आपका साथियों सापेक्ष का विलोम शब्द है सापेक्ष। सापेक्ष का साथियों विलोम शब्द हो जाएगा निरपेक्ष, ठीक है, तो आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और अगला है लास्ट प्रश्न है साथियों, बर्बर का विलोम है, बर्बर, बर्बर का विलोम है साथियों ऑप्शन सी सभ्य। कहते नहीं कि साथियों बहुत ही बर्बरता पूर्वक उसने व्यवहार किया, ठीक है, यानी कि बहुत ही दुष्टता पूर्वक एक तरीके से आप समझिए भाव को, तो उसी तरह से आपका सही हो जाएगा सभ्य, यानी कि बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है, सभ्य फैमिली से कहते नहीं सभ्य फैमिली से हैं, तो वो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो साथियों ऐसे ही वीडियोज पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करना और Playlist से आकर अन्य वीडियो देखना, और इसका पीडीएफ साथियों आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो अगली वीडियो में मुलाकात होगा, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।